यहाँ पे कोई जय तिवारी आए हैं। हाँ जी, जय तिवारी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो अ, प्रणाम एस जी सर।
हाँ, हाँ, बोलिए।
अ, मैं एक ग्यारहवीं का छात्र हूँ जो साइंस से पढ़ाई कर रहे हैं बट मैं जब एक यूट्यूब चैनल की कमेंट बॉक्स में गया मैंने उधर आपकी पब्लिक यानी जो आपके सपोर्टर्स है उनके कमेंट पढ़े जो कहते हैं कि नालंदा यूनिवर्सिटी को ब्राह्मण ने जलाया इसके आपके पास बहुत सारे प्रूफ है।
हाँ जी।
तो मैं उसी चीज में आपसे बात करना चाहता हूँ। तो क्या प्रूफ है?
बोलिए।
क्योंकि मैंने भी उसके बारे में जहां तक पढ़ा ना तो मुझे सिर्फ दो ही किताब मिली जिसमें ये लिखा था कि ब्राह्मण ने जलाया। वो दो किताब भी सेम स्टोरी नहीं बता रही थी।
अच्छा, आपको कहाँ से पता चला कि नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में? भारत में भारत में नालंदा यूनिवर्सिटी जलाई गई थी, इसका पता कहाँ से चला?
अ, नालंदा यूनिवर्सिटी इसका पता मेरे को एक बुक है जिसको मैंने हिंदी में ट्रांसलेट करके सुना जो इसने मिनहाज ई सिराज कुछ ऐसे नाम के एक पर्शियन हिस्टोरियन ने लिखा है तबक्त ई नसीर ऐसी वो बुक है।
उसमें तो कहीं नाम ही नहीं आया है नालंदा का।
उसमें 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 यही बताया गया है उसमें नालंदा यूनिवर्सिटी को बख्तियार खिलजी ने जलाया ये उनने बताया।
उसमें
जब उनने ये बताया
उसमें नालंदा यूनिवर्सिटी मिस्टर जय तिवारी, आप झूठ मत बोलिए। उस पूरे किताब में नालंदा यूनिवर्सिटी का कहीं ज़िक्र ही नहीं आया है कि उसे जलाया गया है और न ही इसका कहीं ज़िक्र आया है 1 मिनट अ, नहीं वहाँ पे कहीं इस बात का ज़िक्र आया है कि कहीं नालंदा में वो गया था।
उसको जलाया
कहीं भी नालंदा में बख्तियार गया था, इसका कहीं ज़िक्र नहीं आया है। आपने किताब पढ़ी है या झूठ बोल रहे हैं?
मैंने उसका ट्रांसलेशन सुना है मैं आपको बता दूं because मेरे को इतना लैंग्वेज के बारे में नहीं पता और जहां तक है कि मैंने जहां तक पता करने की कोशिश की तो ये भी तो कहीं नहीं लिखा कि ब्राह्मण ने जलाया वो सिर्फ दो बुक में लिखा है और दोनों वो दोनों भी नहीं कहाँ आए थे उन दोनों भी कहाँ इंडिया आए थे उनने भी ऐसा कहाँ बोला है।
हुँ। अच्छा, एक बात बताइए कि वेद कब लिखा गया है?
अ, मेरे हिसाब से तो वेद सब वेद का नहीं पता मेरे को सबसे पुरानी वेद ऋग्वेद का पता है जो 1500 बीसी या 1000 बीसी में कुछ लिखा गया था उसके बीच में ही कहीं।
हुँ, बताइए, आपकी जानकारी कितनी दुरुस्त है, हैं? इसी पे आप जो है फैक्ट चेकिंग करेंगे। आपको ये पता चल गया कि 12वीं 13वीं सदी में नालंदा जब जलाया गया, उसका आपको पता चला तबाकत नासिरी में जिसमें कहीं लिखा ही हुआ नहीं है। अभी किताब खोल के हम दिखाएँगे उस पूरी किताब को, उसमें कहीं लिखा ही हुआ नहीं है कि नालंदा कभी जलाया गया। और दूसरी बात कि जो ऋग्वेद है, जो 15वीं सदी में लिखा गया है, उसको आप बता रहे हैं कि 1500 बीसी में लिखा गया है। हुँ, कौन-सी पढ़ाई पढ़े हैं भाई? मैंने क्या कहा आप देखें ये सरनेम भी इनका तिवारी है। आप लोग क्यों उल्टी पढ़ाई पढ़ते हैं? लाइए अब इनकी किताब खोलते हैं। ये देखिए, ये तबाकत नासिरी है। ज़रा बताइए तो इसमें कहाँ लिखा है कि नालंदा को बख्तियार ने जलाया था?
मुझे ट्रांसलेशन में तो वही बताया गया जहां तक मैंने ट्रांसलेशन को सुना है।
लीजिए।
और एक चीज बताइए आपके पास क्या प्रूफ है कि ब्राह्मण ने जलाया?
तो ट्रांसलेशन को नहीं, 1 मिनट।
ब्राह्मण ने चला है इसको एक मिनट।
अरे भाई 1 मिनट मिस्टर तिवारी, आप इतना जल्दी भाग काहे रहे हैं? एक-एक करके बात होगी ना पहले। आपका क्लेम पहले जो है उसको हम डिबंक करेंगे ना। बाकी हमने तो वीडियो बना रखी है, वीडियो तो हमारी ऑलरेडी बनाई गई है, उसको हम लोग चेक करेंगे ही करेंगे। पहले हम इस बात का ज़िक्र कर रहे हैं कि जो आप लोगों का क्लेम है, उस क्लेम में कितना दम है। अब बताइए ये तबाकत-ए-नासिरी है, ज़रा इसको पढ़ के बताइए तो कहाँ इसमें नालंदा का नाम है? पढ़िए, अनम्यूट कीजिए अपने को, कहाँ Nalanda का नाम है?
With 200 horsemen in defense armor and suddenly attacked the place. There were two brothers of Fergana, men of learning, one Nizamuddin, the other Shamsuddin by name, in the service of Muhammad e Bakhtiyar, and the author of this book met with Shams ud-Din at Lakhnauti in the year 641 H, and this account is from him. These two wise brothers were soldiers among the band of holy warriors when they reached a gateway of the fortress and began the attack, at which time Muhammad ibn Bakhtiyar, by the force of his intrepidity, them himself into the post of the gateway of the place and then captured the fortress and acquired great booty. The greater numbers of the inhabitants of this place were Brahmins, and the whole of those Brahmins had the head seven, and they were all slain. There were a great number of books there, and where all the books came under the observation of the Musliman, they summoned a number of Hindus they that they might give them information respecting the importance of those books. ये पिक्चर क्लियर नहीं दिख रही मेरे को, ब्लर ब्लर दिख रहा है।
क्या ब्लर-ब्लर दिख रहा है भाई, एकदम क्लियर कट तो दिख रहा है। यहाँ पे ये बताइए जितना आपने पढ़ा है उसमें कहीं मिला नालंदा विहार का ज़िक्र?
मैं हाँ। हाँ, बट उस टाइम में कौन सी ऐसी जगह थी जहाँ इतनी सारी बुक मिल सकती है? उसके हिसाब से अगर हम देखने जाए तो वो एक तरह से नालंदा की ही बात हो गई ना, उतनी भी बुक और कहीं और मिल
अब 1 मिनट, इसीलिए ना कहता हूँ कि आपको जानकारी कम है, हुँ? जानकारी कम है तो ऐसे झूठी बात नहीं ना बोलते हैं। सब खुदाई हो चुका है, उड़ानपुरी ये जगह था। ये कौन-सी जगह था? उड़ानपुरी जगह था। और यहाँ पे ये सारी बात लिखी हुई है, इसमें इन बातों का भी ज़िक्र है कि इसके बाद से एक ही दिन के अंदर बंगाल में कोई एक बंदा मर जाता है, किसी को प्राइज़ दिया जा रहा है, ये बंगाल की बात चल रही है, ये बिहार की बात नहीं है। आप लोग हवा-हवाई कहानी गढ़ देते हो। यहाँ पे क्या लिखा है कि द ग्रेटर और कहीं यहाँ पे आग लगाने की बात नहीं आई है। हमला हुआ, अटैक हुआ, फिर यहाँ नीचे लिखता है कि लोग मर गए थे, वो किताबों को किताबों को जलाने की बात आप लोग कहते हो, यहाँ किताब जलाने की बात नहीं है। ये कहता है कि वहाँ बहुत सारी किताबें थीं।
Hindus that they might give them information respecting the import of those book, but the whole of the Hindus have been killed. सारे हिंदू मर चुके थे तो कोई पढ़ नहीं पा रहा था। On becoming acquainted with the content of this book, अब उस बुक के कंटेंट के आधार पर it was found that the whole of the fortress and city was a college. तब उससे इनको पता चला कि वो किताबों के आधार पर कि वो एक कॉलेज था and in the Hindu tongue they called a college Vihar. तब इनको पता चला कि वो विहार है, लेकिन वो कहीं ये बात नहीं कहते हैं कि नालंदा विहार है। खुदाई हुई तो पता चला कि ओडांतपुरी बिहार था ये, जहां पे इन लोगों ने पहुंच गए थे, लोग मारे थे। किताबें जलाने की कहीं चर्चा नहीं आई है और न नालंदा विहार जलाने की चर्चा आई है। तो ये फेक न्यूज फैलाई गई है तबाकत ए नासरी के आधार पर कि उन्होंने नालंदा को जला दिया था। अब बोलिए, अब क्या प्रमाण बचा आपके पास नालंदा जलाने का?
एक मिनट, मोहम्मद गोरी ने तो बख्तियार खिलजी को सिर्फ नॉर्थ ईस्ट में कब्जा करने के लिए भेजा था, तो बंगाल कहाँ से पहुंच गए? और दूसरी बात एक चीज की आपके पास क्या
स, हमने आपसे एक मिनट, एक मिनट, हमने आपसे सबूत मांगा कि इसमें आपका जो क्लेम था कि आपने तबाकत नासरी पढ़ा है जिसमें आपको नालंदा जलाने का जिक्र है, तो हमने आपसे सबूत मांगा कि आप सबूत दीजिए। हम बता रहे हैं कैसे, सुनिए ध्यान से। पहली बात कि ये जो स्टोरी सुनाया है उस स्टोरी कहाँ पे सुनने को मिला, तो कहता है इन द सर्विस ऑफ ऊपर Muhammad a Bakhtiyar and the author of this book met with Shamsuddin at Lakhwanti. Lakhwanti जो जगह है इन द ईयर ऑफ 641 हिजरी, यानी कि ये 641 हिजरी में वो सुनता है। कहाँ पे सुनता है? तो लखवंती जो है वो बंगाल में है। लखवंती जगह बंगाल में है और वहां पे ये दोनों भाई, जो दो भाई थे वो सर्विस में थे, यानी सेना में थे, काम कर रहे थे। उन दोनों ने उड़ानपुरी को कैसे अटैक किया गया, वहां पे क्या घटना हुई थी, वो कहानी सुनाई थी इस बख्तियार, ये तबाकत ए नासरी के लेखक शमसुद्दीन को। ये बात यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप जो है ना बिना किसी जानकारी के हवा हवाई महल आप लोग तैयार कर लेते हैं कि वो जो है नालंदा जला दिया। कहाँ एक शब्द नहीं आया है, ना कहीं जलाने की बात आई है, ना नालंदा की बात आई है। ऊपर से ये बात जरूर आती है कि वो दो जो है, दो जो सैनिक जो सुनाते हैं उसको ये कहानी, वो दोनों सैनिक खुद बंगाल में थे, ये यहाँ पे जिक्र आया हुआ है। और उनसे जाके लेखक मिला है, यानी वो सुनी सुनाई बात वो सुना के उसको बता रहे थे, ये जिक्र आया है। अब बोलिए, अब आपका क्या कहना है, बोलिए।
देखिए, तो यहाँ तो ये भी प्रूफ नहीं है ना आपके पास कि ब्राह्मण ने जलाया, आप किस चीज के ऊपर बोल रहे हैं?
हमने तो कहा ही नहीं कि तबाकत नासरी ने लिखा है। हमने कहा आपसे कि तबाकत नासरी ने कहा है, वो दूसरे उसके एविडेंस होंगे ना। अब ये बताओ कि नालंदा यूनिवर्सिटी थी किसकी?
बताइए ना जरा।
किसकी थी? नालंदा यूनिवर्सिटी किसकी थी? मतलब बौद्ध की थी, ब्राह्मण की थी?
नालंदा यूनिवर्सिटी नालंदा यूनिवर्सिटी बनाई तो गुप्ता एम्परर में एक ब्राह्मण राजा नहीं थी, पर वो सबके लिए था।
हुँ, हुँ। कौन बोल दिया? अच्छा ब्राह्मणों ने बना दिया था?
गुप्ता एम्परर तो गुप्ता एम गुप्ता किसमें आता है?
अच्छा गुप्ता एम्पायर ने बना दिया था?
कुमार कुमारा गुप्ता किसमें आता है?
कौन से गुप्ता?
कुमारा गुप्ता।
बताइए, कुमार गुप्ता कौन था?
कुमारा गुप्ता ने 427 सीई में बनाया था राजगिरा में।
बताइए। बत बताइए 4 कितना में बताया था?
427 सीई।
बताइए और भारत में फाहियान कब आया था?
क्या?
फाहियान कब आया था भारत में?
अ, ये नाम मैं पहली बार सुन रहा हूँ, मैं बता दूँ।
<laughs> बताइए बच्चे को ये नहीं पता है कि फाहियान का नाम नहीं पता है। अ, थोड़ा अपना आप म्यूट कर लिया कीजिए क्योंकि आपके तरफ से ना बैकग्राउंड साउंड आता है जब मैं बोलता हूँ तो। तो फाहियान <clears throat> भारत में कब आया था? ये आपको जानकारी नहीं है। हुँ? और आप बोल रहे हैं कि 4 सौ कितना में बताए हैं? 400 कितना में बनाया था?
427 सेंचुरी।
हुँ, बताइए 427 सेंचुरी में आप आप कहाँ से पढ़ाई करते हो? 399 ईस्वी 399 में आया था फाहियान भारत में और किस चीज़ की खोज में आया था? हुँ? वो नालंदा यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करके गया था, पटना गया था और वहाँ पे उसने पढ़ाई किया, ज़िक्र किया कि 3 साल वहाँ पे विनय पिटक पढ़ के गया हुआ है, 399 एडी में। इसके अलावा वहाँ पे और भी बहुत सारे सबूत मिले हैं, जैसे सम्राट अशोक के जो साथ में जो लोग थे, उनके अस्थियाँ मिली है वहाँ पे, जिससे ये प्रमाणित हुआ है कि मौर्यंस काल तक का जाता है, नागार्जुन वहाँ से पढ़े हुए हैं, वहाँ तक का जाता है। अच्छा, आपने किस राजा का नाम लिया था गुप्त वंश में? आपने क्या बताया था कि गुप्त वंश जो है ब्राह्मण गुप्ता का, कौन था वो?
कुमारा गुप्ता कुमारा गुप्ता।
ब्राह्मण था।
ओबीसी ओबीसी एक मिनट, ब्राह्मण यानी ओबीसी में ही आते हैं ना एक तरह से बोले तो सनातनी क्षत्रिय में आते हैं, क्षत्रिय क्षत्रिय ब्राह्म ब्राह्मण
हैं? ब्राह्मण ओबीसी में आते हैं, क्षत्रिय में आते हैं। कौन से एक 1 मिनट ए ति तिवारी कौन-सा इतिहास पढ़ के आए हो हमको ये नहीं समझ में आ रहा है। ये गुप्ता वंश कैसे छतरा-छतरी कैसे बन जाएगा भाई? वो बुद्धिस्ट किंगडम था।
एक मिनट पर वह तो
हाँ, 1 मिनट गुप्त वंश जो है बुद्धिस्ट किंगडम था, वो छतरा-छतरी कैसे बन जाएगा? गुप्त वंश का कभी अभिलेख पढ़े हो, देखे हो कभी गुप्त वंश का? हुँ? ये पढ़े तो ज़रा, ये ज़रा पढ़ें तो ये क्या लिखा हुआ है?
हाँ मैंने राजश्री कुमारा
हुँ?
हम्म, बुद्धदेव।
ऊपर फ़ोटो किसकी है? बताइए, कह रहे हैं बुद्धदेव, बुद्धदेव की नहीं फ़ोटो है, ये कुमार गुप्त का फ़ोटो है और सीरी लिखा हुआ है, सीरी कुमार गुप्तस्य, ये गुप्त जो हैं उनका फ़ोटो है, कुमार गुप्त का फ़ोटो है ये, ये ब्राह्मण नहीं है। अ, देखिए ये buddhism की मुद्रा में पूरा ये बुद्धिस्ट एम्पायर था। अच्छा गुप्त वंश की लिपि किसने पढ़ा था?
मुझे नहीं पता, पर एक चीज़ बताओ कि ये नहीं है कि।
ये जो गुप्त एक एक मिनट, अरे एक मिनट, गुप्त वंश जब ये लिखवाया है उसको तो देवनागरी लिपि में लिख दिया गया नीचे, लेकिन सवाल ये है कि गुप्त वंश जो है ये जो लिखवाया था इसकी लिपि कौन पढ़ा था? नीचे धम्मचक्र भी है, सब लोग देख सकते हैं। तो गुप्त वंश जो है अगर इसने स्थापित किया था नालंदा विश्वविद्यालय, तो भाई वहां पे मौर्य काल के जो मोगदलयान और भी वहां के उस समय के जो भिक्षु लोग थे, अरहत लोग थे, उनके अस्थि अवशेष क्यों मिल रहे हैं? नागार्जुन वहां पे पढ़ाई किए थे, उसके क्यों सबूत मिल रहे हैं? उसके ईंटों की साइज जो है नालंदा के, अभी ग्राउंड लेवल की खुदाई ये लोग नहीं करवाए हैं आज तक। ये भाग गए क्या? ये देखिए भाग खड़ा हुआ ये लड़का, ये देखिए ये लड़का भाग खड़ा हुआ। एक ही सबूत देखा गुप्त वंश का, जिसको कभी ब्राह्मण, कभी हिंदू, कभी छत्री, कभी पता नहीं क्या क्या बना रहा था, छोटा छत्री बड़ा छत्री, एक ही सबूत देख के भाग खड़ा हुआ। सब लोग देख लीजिए कि इन लोगों को क्या पढ़ाया जा रहा है कि एक सिंगल सबूत देख के यहाँ से भाग खड़ा हुआ। देख लिया आप लोगों ने? हम्म, तो देखिए अब भाग ही खड़ा हुआ तो अब सबूत देख रहे हैं। सबूत मैंने इसी चैनल पे वीडियो अपलोडेड है, जाके आप दो पहले से जाके देख लीजिएगा, वहां पे आपको मिल जाएगा। तो ये जब आते हैं तब फिर से हम इनसे कंटिन्यू करेंगे।